नमस्कार साथियों, मैं आपको आज का जो खबर बताने जा रहा हूँ वह बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है दोस्तों। दोस्तों यदि आप भी गार्जियन हैं, किसी बच्चे के माता-पिता है, तो यह खबर आप लोगों से जरूर मैं शेयर करना चाहूंगा और आप लोग जरूर इस खबर को गौर से सुनिए। और जो मैं बताने जा रहा हूँ वह बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह खबर बागेश्वर बाबा से संबंधित है, लेकिन दोस्तों मैं इससे पहले बताना चाहूंगा, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करके अपने साथियों में शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, हम बिना कुछ देरी के एक पेपर के कटिंग के माध्यम से मैं आपको वह खबर दिखाऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको पूरी खबर पढ़ के सुनाऊंगा कि आखिर खबर क्या है। खबर दोस्तों बच्चों से संबंधित है, इसलिए गार्जियन को देखना यह खबर बहुत ही जरूरी है। चलिए दोस्तों डायरेक्ट चलते हैं हम उस पेपर के कटिंग पे जो खबर यह प्रकाशित किया गया है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, bageshwar baba se milne ghar se bhage bache। दोस्तों यह हिंदुस्तान पेपर का कटिंग है और यह बिहार के सीतामढ़ी जिला का बथनाहा गांव से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि घर से भागे हैं। दोस्तों सीताम-, सीतामढ़ी के बथनाहा गांव से तीन बच्चे जिनका उम्र आठ से बारह वर्ष है, उस बच्चे ने क्या किया कि बागेश्वर बाबा का वीडियो, वीडियो वो अपने मोबाइल पे देखता रहता था और उनसे इस कदर प्रभावित हुआ कि वह घर से भागने का प्लान कर लिया। तीन बच्चे ने मिलके और वह सीतामढ़ी से दरभंगा जंक्शन आया। दरभंगा जंक्शन पे दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस जो कि जयनगर से नई दिल्ली के लिए ट्रेन है, इस ट्रेन में बैठा और वहां से छतरपुर जहां की बाबा, बाबा का स्थान है, वहां जाने के लिए रवाना हुआ। दोस्तों यह खबर आरपीएफ को पता चला और उसके मुस्तैदी होने के कारण चाइल्ड विभाग में खबर किया गया और इन बच्चों को मुजफ्फरपुर में पकड़ लिया गया और पकड़ने के बाद पूछताछ किया गया तो इन बच्चों ने बताया कि इनका घर सीतामढ़ी के बथनाहा गांव में है और अपने गार्जियन का नाम बताया। इनके गार्जियन को खबर किया गया और इन बच्चों को वापस घर भेज दिया गया। तो दोस्तों मैं आपको इस खबर के माध्यम से यही बताना चाहता हूं कि अभी गर्मी छुट्टी चल रहा है बच्चों का, सभी बच्चे अभी घर पे बैठे रहते हैं, मोबाइल देखते रहते हैं। तो गार्जियन उनके माता-पिता से यह मैं जरूर बताना चाहूंगा, बताना चाहूंगा कि अपने बच्चों पे यह नजर रखे कि वह क्या देख रहा है, कहीं वह बाबा का जो वीडियो देख रहा है उनसे प्रभावित तो नहीं हो रहा है। प्रभावित होने के बाद दोस्तों बच्चे घर से भाग जाते हैं। यह बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूंगा कि मोबाइल से दूर रखें, वीडियो ना देखने दे, बच्चों को अपने पढ़ाई में व्यस्त रखें। उनके बाद उनको फिजिकल एक्टिविटी करवाए, जैसे कि खेल कूद, दोस्तों में खेलना कूदना, ये बात अलग है दोस्तों, लेकिन वीडियो देखने के बाद बच्चे घर से भाग जाते हैं, गार्जियन इतने परेशान होते हो, होता है। तो यह खबर आप तक पहुंचाना बहुत ही जरूरी था। साथ ही साथ मैं बाबा बागेश्वर से भी यह विनती करूंगा कि वह बच्चों के नाम एक संदेश जारी करे कि बच्चे उनसे प्रभावित हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन घर से बिल्कुल ना भागे, अपने घर पे रहे, पढ़ाई करे, अच्छे व्यक्ति बने। यह खबर आप तक पहुंचाना बहुत ही जरूरी था। इन खबर के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे विराम देता हूँ। मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।